आज मैं आपसे बागबट जी के अश्टांग हिर्दयम शास्त्र की एक बहुत महत्वपून अध्याय की बात करना चाहता हूँ जिसकी तरफ प्रदीब भाई ने इशारा ही कर दिया मैं खुद ही उसकी आज बात ही करने वाला था उन्होंने कहे दिया तो अच्छा ही हुआ कि हमारे शरीर में बात पित कफ की इस्थती अगर सम है तो हम जीवन भर निरोगी रहते हैं और निरोगी शब्द की जब मैं बात करता हूँ तो आप बागबट जी का जो निरोगी शब्द है वो शरीर से भी स्वस्थ और मन से भी स्वस्थ और मन के बाद एक और इस्थती होती है चित की वहाँ भी स्वस्थ तो आप मन और चित और शरीर तीनों इस्तर पर स्वस्थ हैं ये उनकी भाशा है निरोगी है अगर आपका खाली शरीर स्वस्थ है और मन नहीं है चित्त स्वस्थ नहीं है तो निरोगी नहीं माना जाएगा आपको कुछ न कुछ तकलीफ हैं आप अपने को देने वाले हैं समाज को देने वाले तो इसलिए वो कहते हैं कि आप अगर स्वस्थ हैं ये तभी संबब है जब वात, पित, कफ आपके शरीर में सम है सम होने के माने जितना वात चाहिए उतना है, जितना पित चाहिए उतना है, जितना कफ चाहिए उतना है वात, पित, कफ तीनों दोश है एक तरफ भागवटी जी कहते हैं कि ये तीनों दोश है त्रिदोश लेकिन एक तरफ ये जरूरी भी है ये भी महत्तो की बात है अगर ये नहीं है शरीर में तो आप शरीर से कामी नहीं ले सकते वात भी चाहिए, पित भी चाहिए, कफ भी चाहिए बस उन्होंने ये कहा कि ये सम मात्रा में हो जब जितनी जरूरत है उतने हो जन्वरी का महिना चल रहा है, मानलो अभी आ जाएगा कल से तो जन्वरी के महीने में बात जितना चाहिए पित जितना चाहिए कफ जितना चाहिए उतना अगर है तो बहुत अच्छा फरवरी में मार्च में महीनों के हिसाब से जो आपका जीवन चक्र चलता है उसमें जैसी जैसी जरूरत हो उतना बात पित कफ होता रहे तो आपके लि लोग में डूबेंगे ये है जो महत्तु की बात समझने की है तो बागवट्टी जी ने कहा कि आपके जीवन में ये वाद्पित कफ जब जरूरत हो वैसे ही रहें उसके लिए उन्होंने एक अध्याय लिखा पूरा अध्याय लिखा उसका नाम है दिन चर्या दूसरा एक अध्याय लिखा उसका नाम है रितु चर्या एक अध्याय लिखा आहार द्रविका ग्यान माने जो खा रहे हैं उसके बारे में जानना आहार द्रविका ग्यान फिर ऐसे करते करते उन्होंने 40 से जादा अध्याय लिख डाले कुल अध्याय मैं 7000 सूत्र में बार repeat कर रहा हूँ ताकि याद हो जाए आपको तो जो दिन्चरिया वाला हिस्सा है वो अभी तक मैं बात नहीं कर पाया आपसे आज मुझे एक दिन मिला तो मैं बात करता हूँ और व्याख्यान के अंत में जो प्रदीब भाई ने कहा वो इसमें जुड़ जाएगा अपने आप दिन्चरिया के बारे में बागवट जी कहते हैं कि सामने रूप से हमारे शरीर की अवस्था के हिसाब से हमें दिन्चरिया तै करने हैं शरीर के हिसाब से सब के लिए ये जर्णल नहीं है ये ध्यान रखना हर व्यक्ति के शरीर के हिसाब से ये बदलती है जैसे मेरे बगल में बाबुजी बैठे हैं तो इनकी दिन्चरिया मुझसे अलग होगी और मुझसे छोटा कोई लड़का या लड़की है भाई या बहन है उसकी दिन्चरिया मुझसे अलग होगी तो आपकी सुविधा की अनुसार में तीन हिस्से करता हूँ मैंने पहले भी वो तीन हिस्से किये हैं जवानी शुरू होती है अठारे उन्नीस वर्ष में इस देश में ऐसा माना जाता है बागवट्टी जी के हिसाब से ये बरावर नहीं है आज माना जाता है हमारे आठारे साल पर वोट देने का अधिकार आपको मिलता है ऐसा माना जाता है कि आप में परिपकुता है बागवट्टी जी कहते हैं कि जवानी तेरे से चौदे साल में शुरू हो जाती है तेरे से चौदे साल में शुरू हो जाती है 13-14 साल से लेकर 60 साल तक दूसरा भाग और 60 साल के उपर 30 भाग तीन तरह के लोगों की श्रेणी बना दी जाए अब इसमें दिन चर्या का ध्यान दिया जाए तो सबसे पहली बात जो आप सब को याद रखनी चाहिए हमेशा कि जो 60 वर्ष से लेकर माने पहला दिन का कोई बच्चा है वहाँ से शुरू करके 13-14 साल ये बच्चा जो है कफ के प्रभाव में रहता है ऐसा कहें बच्पन में कफ बहुत होता है शरीर को सारा शरीर कफ के असर में ही रहता है उस समय वात और पित दोनों कम होते है पित तो थोड़ा रहता वात तो बिलकुल ना के बराबर होता है बच्पन में इसलिए बच्पन में 13-14 साल की उमर तक कि किसी भी बच्चे को या भाई बेहन को मैं देखता हूँ और वो मुझे कहता है कि मेरे घुटनों में दर्द है तो मुझे बहुत हैरानी होती है कि ये कैसे आया आना ही नहीं चाहिए बागवट्टी जी कहते है कि प्रकरती ने एक व्यवस्था बनाई हुई है वो व्यवस्था ये है कि बच्चपन जो आपका गुजरेगा वो कफ के असर में होगा कफ जादा होगा जिनको कफ जादा होगा उनको घुटनों का दर्द होना ही नहीं चाहिए कमर का दर्द होना ही नहीं चाहिए हड्डियों में दर्द होना ही नहीं चाहिए उनके बाल गिरने ही नहीं चाहिए बाल बढ़ने ही चाहिए उनके शरीर में कभी भी थकान होनी ही नहीं चाहिए शरीर सोने के लिए ज़्यादा प्रवरत होना ही चाहिए क्योंकि कफ के असर में नीद बहुत आती है तो 14 वर्ष की उमर तक अगर कोई भी भाई या बेहन बेटा या बेटी 8 गंटे से 10 गंटे भी सो रहा है तो भी उसके लिए अनुकूली माना जाता है तो कफ के असर में नीद बहुत आती है वाद के असर में नीद बिल्कुल कम हो जाती है तो कफ के असर में अगर वो बچ्चा है तो उसके शरीर की एक तरह की दिन्चर्या, रितुचर्या है फिर क्या होता है कि चौदे साल से उपर लेके साठ साल तक जवानी मान लीजिए तो इसमें पूरा शरीर पित्त के असर में रहता है 14 साल से लेकर 60 साल तर पित्त का असर होगा तो शरीर को पित्त का असर होगा ही ये इतने दिनों में तो इनके लिए एक तरह की रितुचरिया दिन चरिया और तीसरा है साठ के उपर की जब उम्र हो जाती है तो वात के प्रभाव में आ जाता है पूरा शरीर तो साठ के उपर उम्र जिनकी हो गई अब वो मुझे ये कहें कि राजी भाई घुटने दुख रहे हैं तो समझ में आता ठीक है भाई स्वाभाविक है आपके लिए हड़ियां कमजोर हो रहे हैं बिल्कुल स्वाभाविक है ये उतना ही स्वाभाविक है जैसे आपके जीवन में बहुत सारी दूसरी चीज़ हैं स्वाभाविक होती है तो साठ के बाद जब तक आप जीवित हैं बाद के प्रभाव में है 60 से पहले 14 वर्ष तक जब तक आपकी उमर है आप पित्त के प्रभाव में है और 14 वर्ष से कम आपकी उमर है तो आप कफ के प्रभाव में है तो मैं कफ से शुरू करता हूँ कफ से शुरू करें कि कफ प्रधान जो बच्चे हैं 14 साल तक उनकी दिंचरिया कैसी होनी चाहिए उनके लिए बागवट जी कहते हैं कि ये जो कफ के प्रभाव में बच्चे हैं ये आज से आप मैं आप से माफी बांगते हुए कह रहा हूँ कफ के प्रभाव के बच्चों को जितनी चाहे उतनी नीद लेने दीजिए आप उनको टोका टाकी मत करिए अक्सर मैंने देखा है माबाप की जो टोका टाकी बच्चों के लिए अरे इतनी देर सोता है वो सोएगा ही क्योंकि कफ के असर में है तो आप जबरजस्ती उसको मार के पीठ के उठाएंगे चल पढ़ने को बैठ होमवर्क कर टीचर ने इतना दे दिया अरे वो होमवर्क करके करेगा क्या अगर वो अपने कफ के असर में है वैसी उसकी दिंचरिया रखिये तो बागवठी जी कहते हैं कि जो कफ के असर में है उसको 10 गंटे तक की नीद सुईक्रत है माने 10 गंटे तक वो 24 गंटे में सो सकता है अब ये नीद वो 2 हिस्से में लेता है तो बहुत अच्छा एक हिस्से में ले तो भी चलेगा लेकिन जादा बहतर है कि 2 हिस्से में ले माने रात को 8 गंटे तक सो जाए नौ घंटे तक सो जाए दुपहर को एक घंटे जरूर सो जाए लेकिन आप अगर कहेंगे कि कफ के असर में जो बच्चे हैं उनमें भी तीन कैटेगरी बनती है चौदे से आठ एक कैटेगरी चौदे साल से आठ साल आठ साल से चार साल एक कैटेगरी और फिर चार से एक साल की कैटेगरी तो एक से चार साल वाली कैटेगरी में बागवट्टी जी कहते हैं कम से कम 16 घंटे की नीद और चार से आठ साल की कैटेगरी में वो कहते हैं कि कम से कम 12 से 14 घंटे की नीद और बाद में वो कहते हैं जो 14 साल 8 से 14 तो वो कहते हैं कम से कम 8 से 9 गंटे की नीद तो छोटे बच्चे अगर आपके घर में हैं जिनकी उम्र 14 साल से कम है आप उनको सोने से मत रोके क्योंकि कफ का असर है और कफ का प्रभाव जब जादा होता है न तो होता क्या है वो समझ लीजे कफ आप जानते चिकना पदार्थ है इसनिक्द पदार्थ है कफ का मतलब है आपको खांसी आए और जो बलगम निकल जाए जो बलगम है न वो ही कफ है ऐसा समझ लीजे वो इसनिक्द है चिकना है और बहुत भारी है ये गुरु है गुरु माने भारी हेवी है बहुत हेवी है इससे ज़्यादा हेवी कोई चीज नहीं तो सिनिक्द है चिकना है भारी है गुरु है और जो भारी चीज होती है वो शरीर के बलड प्रेशर को हमेशा बढ़ाती है हमेशा बढ़ाती है हर भारी चीज हैवी चीज आप कहते हैं न कहते हैं कई बार चिकित से खलका खाओ जी ज़्यादा भारी चीज मत खाओ हर भारी चीज शरीर के ब्लड प्रेशर को बढ़ाती है क्योंकि बारी चीज जाएगी तो उसका गुरुत तो जादा है, गुरुता गुरुत तो ये जादा है, तो वो बढ़ेगा अगर blood pressure, तो आपके blood pressure को control रखने के लिए जादा बढ़ गया तो तकलीफ आ जाएगी, तो body ने एक व्यवस्था बनाई, शरीर ने व्यवस्था बनाई, कि आप जादा नीद लो, ये नीद लेते समय, blood pressure हमेशा कम रहता है, जितनी देर आप सोएंगे, blood pressure या तो सामने होगा, या सामने से कम होगा, जितनी देर आप जगे हुए है, blood pressure सामने से थोड़ा जादा होगा, तो बचपन में क्या है, आदमी या बच्चा, गुरुत में है, कफ में है, सिनिक्दत में है, इसलिए उसको नीद लेकर blood pressure को maintain करना है, अपनी व्यवस्था बनाने के लिए, इसलिए वो ज़्यादा देर सोएगा ही, आप उसके सोने पर पाबंदी मत लगाओ, आप अगर ये महसूस करते हो कि जी 14 घंटे से भी ज़्यादा सो राज, तो सोचने की बात आएगी उसमें भी 4 साल तक के बच्चे को तो वो भी नहीं सोचना है, वो 18 घंटे भी सोए तो सोने दोस को, और वैसे भी आप महसूस करते हैं, आप समाता हैं, आपने बच्चे अपने बड़े किये ही हैं, छोटे बच्चे जितने होंगे नीद उतनी ज़्यादा लेंगे, क्योंक ज्यादा आप तब ही संबब है, जब जल्दी सो जाएं, माने बच्चों को जल्दी सोना ही, आप बोलेंगे जी कितने बज़े तक सोना, बागवट जी तो ये कहते हैं कि सूर्यास्त होने के दो घंटे के अंदर सो जाना, अब सूर्यास्त कब हुआ, चिन्नई में मान जे छे वजे हुआ, तो हर बच्चे को आठ वजे तक सो ही जाना, कंपल सरी सो जाना, अब ये तब संबब हैं जब आप बच्चों को थोड़ा टीवी से दूर रखें, बागवट जी के समय में टीवी नहीं था होता तो उस पर भी कमेंट करते, अब ये आ गया पिछले आहने तक बारे वजे तक जकते हैं, तो उनके नीद में कमी आती है, नीद में अगर कमी आएगी, तो कफ के असर में नीद अगर पूरी नहीं लेंगे, तो फिर कफ बिगड़ेगा, और ये बिगड़ा हुआ कफ बच्चों को चिड़ चिड़ा बनाएगा, चिड़ तो उनमें चिर्चड़ापन आएगा गुस्सा भी आएगा और चिर्चड़ापन और गुस्सा उनमें है तो वो आपकी कोई बात नहीं मानेंगे आप उनको लाख अच्छी बात कहो वो मानेंगे ही नहीं क्योंकि शरीर को मस्तिश्क जो है निरंतिरत करता है मस्तिश्क कफ के प्रबाव में हैं कफ बिगड़ा हुआ है सुधरा हुआ नहीं है क्योंकि नीद पूरी नहीं ले रहे हैं तो ये तो संकट आने ही वाला है तो अक्सर घरों में ये समस्या में सुनता हूँ वो कहते राजी भाई बच्चे हमारी सुनते नहीं वो सुनेंगे तब तक नहीं होता है कोई भी बच्चा हो तो भी बड़ा हो तो भी कफ के असर में जब भी होगा चुड़ चुड़ा होगा गुस्यल होगा क्रोधी होगा लड़ने को हमेशा तयार होगा और बहुत कफ अगर उसका बिगड़ा हुआ है तो वह ऐसा ही होगा जैसे कल बेनिजिर का व्यक्ति किसी को भी गोली मार सकता है अगर उसका कफ इतनी तीवरता पर है बिगड़ा हुआ गोली मार सकता है बम मार सकता है किसी के खून को निकलते देख उसके कफ को शांती आती है मन में उसके संतुलन आता है तो कफ जो है न बहुत अच्छी चीज है लेकिन एक लिमिट के बाद जब ये बाहर जाता है तो दुनिया की सबसे खतरनाक चीज है और दुनिया में जो अध्यन हुए हैं जो अभ्यास हुए हैं कि जितने भी अपराधी प्रवर्ती के लोग हैं दुनिया में वो कफ के असर में ही सारे अपराध करते हैं लेकिन कफ बिगड़ा हुआ है और इसी कफ का असर है कि प्रेम भी बहुत पैदा होता है बहुत प्रेम पैदा होगा इसी कफ के असर में आप किसी छोटे बच्चे को देखते हैं आपके दिल में अत्यंत प्रेम पैदा हो जाता है, वो कफ का असर है, कफ प्रेम भी पैदा करता है और कफ आदमी को जहरीला भी बना देता है, महत्तु की बात है कि कफ जब तक नियंत्रण में हैं तो प्रेम भाव पैदा करेगा, कि दुनाता हूँ तो बहुत अच्छे से समझ में आए, आपने कई बार अख़वारों में पढ़ा होगा, नियूस्पेपर में, मैगजीन में पढ़ा होगा, कि दुनिया में सबसे खराब बच्चे, दुनिया में, सबसे खराब, उनकी खराबी का कोई लिमिट नहीं है, आ आपने अक्सन नियूस्पेपर पढ़े हैं कि हाई स्कूल के बच्चे जेब में से रिवॉल्वर निकाला और पट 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 टीचर को मारा अपने पडोसी को मारा इसको मारा और अंत में खुद को मारा। अमेरिका की मुश्किल से कुल आबादी 27 करोड हैं इस में से लगबग 3 करोड के आसपास बच्चे हैं ऐसा वो कहते हैं इन 3 करोड बच्चों में 30 लाख जेल में बंदे हैं जेल में बंदे हैं और जिनकी उमर 14 साल की 12 साल की 11 साल की 10 साल की ऐसी उमर के बच्चे जेल में बिटेन की है यही फ्रांस की है यही जर्मनी की है यही सुडन की है यही सुड़र लेंड की है इन सभी देशों में जो ठंडे देश माने जाते हैं बच्चे सबसे ज़्यादा बिगड़े हुए आपको सुनकर हैरानी होगी अमेरिका यूरोप के देशों में सबसे ज़्याद जो अपराद हो रहे हैं उनमें लगवग 65 से 70 प्रतिशत अपराद बच्चे कर रहे हैं वो चाहे बलातकार के हों चाहे छिड़खानी के हों या गोली मारने के हों या लूट मारी के हों बच्चे कर रहे हैं बच्चे जिनको हम 14 साल तक की उमर का मानते हैं वो कर रहे हैं परि सक हो नहीं सकता कफ जैसे ही बिगड़ता है तो हर तरह के negative विचार और बुरे विचार शरीर में आएंगे अब वो शरीर की एक स्वाभाविक क्रिया है इसको रोकना है तो क्या करें इसको रोकना है तो कफ कम करो बिगड़ने मत दो और कफ बिगड़े नहीं तो बागवट जी कहते हैं इसकी सबसे अच्छी अचूग दवा है भरपूर नीद लेना मुफत का इलाज है बिगड़े हुए कफ को सुधारना है कंट्रोल में ये बड़ों के लिए भी मैं कह रहा हूं क्योंकि आगे आपको भी समझ में आएगा कि आपके शरीर में अभी अगर कफ की इस्ति बिगड़ रही है तो भरपूर नीद लेना शुरू करिए कफ अपने आप आपका कंट्रोल में आजाएगा क्योंकि शरीरी कर लेता है ये सब बस ध्यान दीजे इसका मतलब ये है कि बच्चों को चिलचड़े पन से बचाना गुसे से बचाना निगेटिविटी से बचाना गलत रास्ते पे ना चले जाएँ अब गलत रास्ता आप सब समझते हैं जैसे हमारे प्रदिब भाई कह रहे थे पिता जी अच्छे नहीं लगते माता जी अच्छे नहीं लगते जिन माता पिता ने पैदा किया वो ही अच्छे नहीं लगते कफ इतना खतरनाक है आप जरा समझे इस बात को जो माता पिता ने जीवन के सारे कश्ट जहल कर उनको बढ़ा कर दिया 14 साल का क्योंकि मैं आपको एक विनम्र बात कहना चाहता हूँ मेरा अब्जर्वेशन है दुनिया में बच्चों को बढ़ा करना सबसे मुश्किल काम है सबसे मुश्किल काम मानता हूँ धीरू भाई अमबानी होना सबसे आसान काम है हाँ आपके पास कुछ पैसा नहीं है दस हजार करोड़ बनाना बीस हजार करोड़ एकात लाग करोड़ बनाना सबसे आसान काम है सबसे आसान काम है लेकिन एक बच्चे को बढ़ा कर देना या दो बच्चे को बढ़ा कर देना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है आप फैक्टरी चला सकते हैं एक चला सकते हैं दस चला सकते हैं बीस बहुत आसान है आपके लिए क्योंकि उसको मैनेज करने के लिए बहुत मैनेजर आपको मिल जाएंगे विशेशग मिल जाएंगे लेकिन बच्चे को बढ़ा करने के लिए मैनेजर किराई पे नहीं मिलता मिलता है तो वो बच्चों को बढ़ा नहीं कर सकता दुनिया में एक्सपरिमेंट हुए है परिवार के बाहर बच्छों को बढ़ा करने के सबसे ज़्यादा experiment यूरोप में हुए है convent है ना convent ये बच्छों को बढ़ा करने के ही केंद्र है ऐसे बच्छों को जो परिवार से बिछुडे हैं छूटे हुए लावरिस बच्चे Convent School सब फेल हो गए अमेरिका और यूरोप में वो बच्चों को सिखा नहीं पाए जो सिखाना चाहिए और ज़्यादा Convent के बच्चे ही वहां मरडर कर रहा है हिंसा कर रहा है, जेब काट रहा है तो बच्चे को बढ़ा करना मैं मानता हूँ दुनिया का सबसे मुश्किल काम है और आप जो भी अपने बच्चों को बढ़ा करना है आप समझ लीजे, दुनिया का सबसे मुश्किल काम आप कर रहे हैं तो इसमें छोटी सी बात याद रखिए कि ये बच्चे ठीक से बढ़े हों कफ का बिगाड इनको कहीं गलत रास्ते पर ना ले जाए तो इसके लिए बहुत सरलुपाय है कि नीद उनको भरपूर लेने दीजिए कई बार आप ऐसा मत करिए बच्चों को कई बार ऐसा लगता जपकी आ रही है तो आप जबरजस्ती पढ़ने को मत बिठाए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मेज कुरसी पर बैठते ही उंगने लगते है तो उनसे कहिए कि देखो किताब बंद कर दो और जाके सो जाओ वो 20-25 मिनट सो के आएंगे पहले से ज़्यादा फ्रेश होंगे क्योंकि सो के उठते ही कफ का असर कम हो जाएगा और कफ के असर में पढ़ाई नहीं होती ये और बात एक ज्यान लेजे कफ के असर में पढ़ाई नहीं हो सकती पढ़ाई अच्छी करनी है तो पित के असर में ही होती है पित बढ़ना चाहिए कफ कम होना चाहिए तब ही पढ़ाई अच्छी होगी तो जब तक कफ बिगड़ा हुआ है असर उसका भयंकर दुश्प्रभावी है पढ़ने के लिए मत बोलिये उनको कईए सो जाओ कफ बिगड़ा हुआ हो तो सबसे अच्छा उपाय है कव सो जाओ तो बीस मिनट सोएंगे आदा घंटे एक घंटे या दो घंटे सो जाए फिर कहो अब उठने दो अपने आप से उठने दो अब अपने आप से जब उठे तब उनका कफ पूरी तरह से शान्त होगा फिर जो भी पढ़ेंगे मगज में बैटेगा देमाक में बैटेगा और एक छोटी सी बात आप सबेरे सबेरे स्कूल जाने के लिए जो मार मार के उठाते हैं अपने बच्चों को आप बहुत बड़ा अत्याचार कर रहे हों कारण क्या है वो समझ लीजे समझ लीजे वो ये मैं ये कह रहा हूं कि आप करें जरूरी नहीं है लेकिन समझ जरूर लीजे ताकि आपको करते समय ध्यान में रहे कि मैं ठीक कर रहा हूं या गलत बच्चों को मार मार के सबीरे जब आप उठाते हैं तो बहुत बड़ा अत्याचार उनके उपर होता है वो क्या होता है सुबह का समय कफ का समय है दिन के हिसाब से सुबह का समय कफ का समय है उस समय उनको सबसे गहरी नीद आएगी उपरकरती का नियम है और उसी समय मार पीट के आप उनको उठा के बातरूम में खरते हैं चल जल्दी से ना बस आ गई है आटो रिक्षा आ गया है अरे ये बस और आटो रिक्षा क्या करेंगे उसकी जिंदगी को मैं नहीं क्या कर लिया इतना सा पढ़ने के बाद क्योंकि जो कुछ मैंने पढ़ा है वो मेरी जिंदगी के कभी काम नहीं आया काम तो वो आ रहा है जो मैंने स्कूल में नहीं पढ़ा कॉलेज में नहीं पढ़ा स्कूल कॉलेज में मैंने बहुत पढ़ा क्यों पढ़ाया मास्टर जी आपने मुझे तो कहतें क्या करूं यार काम तो मेरे भी नहीं आया मुझको किसी ने पढ़ाया तो मैंने तुमको पढ़ाया यह भेडिया धसान है मैं आपको विनम्रता पूर्वा की यह कहना चाहता हूँ कितने भी अच्छे स्कूल में आप बच्चों को पढ़ाये उनकी जिन्दगी का 90 से 95 प्रतिशत बेकारी जाने वाला है अब उसके लिए आप उनको मार पीट के उठा रहे हैं जो कभी काम नहीं आएगा जिन्दगी में तो आप यह अत्याचार मत करिए फिर आप कहेंगे जी इसकूल तो सुबही चलते हैं तो इसकूल वालों को मिलकर समझाईए कि बच्चों के स्कूल का समय दुपहर को रखे अब आप बोलेंगे जी वो कैसे समझेंगे ऐसे समझेंगे बच्चे तो आपके पढ़ रहे हैं ऍे पड़ हैंना신 स्कूल के master PB के पड़ रहे हैं बच्चे आपके पड़ रहे हैं उसकूल वालों को जगमार के सुनना इंपड़ेगा क्योंकि स्कूल तो आप से चल रहा है आप इसकूल से नहीं चल रहे है इस्कूल आपसे चल रहे आप लाकों रूपए उनको donation दे रहे हैं करोड़ो रुपे फीज दे रहे हैं तो उनको कहिए छोटे बच्चों के school कभी भी सबेरे नहीं होने चाहिए साथ बज़े से school चल रहा है तो होना ही नहीं चाहिए उनका school 11 बज़े से 12 बज़े से होना चाहिए आप प्रयास करिए सफलता मिले तो बहुत अच्चा नहीं मिले तो अपना अलग school ही खड़ा कर दीजे हाँ क्या मुश्किल है आप जैसे लोगों के लिए आप सब यहां बैठे हुए लोग हैं कोई करोड़ पती से कम नहीं है क्या मुश्किल है कि school ऐसा शुरू कर दो जो बच्चों को सुबह नहीं पढ़ाएगा जी हम आयुरवेद के हिसाब से चलेंगे हम बागवट के हिसाब से चलेंगे हमारा बच्चों का school दुपहर को ही शुरू होगा तो आप कोशिश करिए कोशिश करने बागवट के सूत्र उनको समझाए तो वो मान गए हम बच्चों को क्योंकि school में पढ़ाने वाली भी teacher है या teacher है उसके भी अपने बच्चे हैं वो भी देख रही है महसूस कर रही है कि सुबह तो सोने का ही उनका यह मत अब सुबह की नीद उनकी ठीक से आए इसके लिए वो रात को जल्दी सोएं तो आठ वजे तक सोने के लिए नियम डाल दीजें आठ वजे के बाद आपके घर का टीवी बंद हो जाए तो वो भी नहीं देखेंगे आप देखेंगे तो वो भी देखेंगे बच्चे जो आप करते हैं वैसे ही सीख लेते हैं तो आप आठ वजे के बाद टीवी को बंद करने का नियम डाल दीजे बच्चों में आदत पड़ गई नीद आने की आठ वजे तो वो सोएंगे भरपूर नीद लेंगे सुबह छे वजे तक उठेंगे बहुत अच्छे से उठेंग तो भरपूर नीद लेने दीजे क्योंकि वो कफ के असर में है तो बच्चों की दिन चर्या में आप ये ध्यान रखिए कि आठ से दस गंटे सोना कमपल सरे एक बात दूसरा बच्चे कफ के प्रभाव में है ये मैं बार बार कहूंगा आप से ताकि याद रहे बच्चे कफ के प्रभाव में है और कफ का प्रभाव छेत्र जो है न वो जान लीजे हिर्दय से उपर और मस्तिश्क का अंतिम बिंदू ये कफ का छेत्र है हिर्दय से उपर यहां से उपर पूरा ये कफ का छेत्र है हिर्दय से नीचे नाभी तक ये पित का छेत्र है और नाभी से परवाले ही होंगे बचपन के नाग बहेगी सर्दी होगी जुकाम होगा खासी आएगी ये सब इसी एरिया के रोग हैं तो बागवटी जी कहते हैं कि बच्चों को कफ के असर से बाहर लाते रहें बिगड़े नहीं उनका कफ तो इसके लिए बच्चों की मालिश उन्होंने तेल मालिश बहुत जरूरी है वैसे तो सब माताई करती ही है अंजाने में वो एक बड़ा काम कर रही है कफ को कम करने की जो दूसरी चीज़ बताई है बागवटने एक तो मैंने बता नीद जो कफ की बिक्रती को कंट्रोल में राती है दूसरी चीज़ जो कफ को कंट्रोल क करती है नियंत्रित करती है वो है मालिश घिसाई रगड़ाई यह कफ को कंट्रोल करते हैं नीद के बाद हो गई मालिश तो बच्चों की मालिश अत्यंत जरूरी है तो सुबह जब वो सोकर उठते हैं शौचादी से निवरत होकर आते हैं तो उनकी मालिश होनी ही चाहिए अब बागवटी जी ने कहा है कि जो कफ के असर में है वो व्यायाम ना करे वो प्राणायाम ना करे योगासन भी ना करे ध्यान रखे इस बात को बागवटी जी कहते है कि कफ के असर वाले व्यक्ति को ना तो व्यायाम ना तो आसन ना तो प्राणायाम उसके लिए है मालिश रगड़ाई चाहिए उसको शरीर के ठीक है? तो मेरी आपको विंतिय है कि बच्चों को व्यायाम करने के लिए प्रोचसाहित मत करिए कई बार माता पिता TV का channel खोल के और रामदेव जी का चल रहा है चल तू भी कर उसके लिए नहीं है ये व्यायाम, योग, प्राणायाम उनके लिए सबसे उपयोगी है जो पित्त के प्रभाव में है वात के प्रभाव वालों को बहुत मामूली पित वालों को सबसे ज़्यादा कफ वालों को बिल्कुल नहीं योग प्राणायाम आसन कफ वालों को बिल्कुल नहीं वात वालों को थोड़ा पित वालों को सबसे ज़्यादा ये है सूत्र भाग बटे जे तो बच्चों को मत प्रेरित करिये कि तुम आसन करो, कि तुम प्राणायाम करो, कि तुम ऐसी exercise करो, उनके लिए तो कफ के असर में है, तो ये exercise जितनी कम हो अतना अच्छा. मालिश करिए उनकी, भरपूर मालिश करिए. अब तीसरी बात, तीसरा सोत्र, बच्चों की मालिश कहां करें जी? पूरे शरीर में करें, पूरे शरीर में करिए. लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं कि कफ का असर कहां है? मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा, छाती से लेके, उपर तो ये जो इतना हिस्सा है, इसकी मालिश ज़्यादा करिए. ताकि कफ थोड़ा शांत रहे. तो सीधे से बात अब मैं समझाता हूँ, बच्चों के सिर की मालिश सबसे ज़्यादा करिए. सिर, ये उपर का हिस्सा. धीरे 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 तेल लगाके, सिर की मालिश सबसे ज़्यादा करिए. तो मालिश किसे करेंगे तेल से तेल जो है कफ नाशक है तेल जो है ना कफ नाशक है तो सिर्की मालिश करेंगे छोटे छोटे छिद रहें तेल इससे अंदर जाएगा कफ को सामाने रखेगा तो कफ के प्रभाव में बिगडेंगे नहीं बच्चे माने गुसा नहीं करेंगे चुर्चुरे नहीं होंगे निगेटिव नहीं होंगे जिंदगी में गलत काम नहीं करेंगे तो बच्चों के सिर्की मालिश बहुत जरूरी है सिर्की मालिश दूसरा वो कहते हैं कि कफ का जो दूसरा बड़ा इस्थान है एक तो सिरुवा, दूसरे है कान ये कान है ना, ये कफ के स्थान है तो बच्चों के कान की मालिश रोज होनी चाहिए जरूर होनी चाहिए कान की मालिश कैसे करें बस तेल लगाईए, हाथ में ऐसे ऐसे गुमाईए फिर उल्टा गुमा दीजे, फिर ऐसे गुमा दीजे और थोड़ा तेल कान में डाल के रखिये उनको क्योंकि कफ का स्थान है कान तेल डालते ही कफ शान्त होगा तो हमारी पुराने जमाने की जो माताएं है वो रोज बच्चों को कान में तेल डालती थी वो अंजाने में बहुत बड़ा वेग्यानिक काम करती थी देखा ना पुराने जमाने की माताओं को आज के जमाने की माताओं तो कहती है चिपचिपा है तेल तेल चिपचिपा है तभी तेल है नहीं तो उसमें कुछ है ही नहीं तो पुराने जमाने की माता हैं बच्चों को बराबर कान में तेल डाल के रखती थी, तो बच्चों के कान में नियमित रूप से तेल डालिया, फिर आप बूलेंगे जी कौन सा तेल, तो इसमें बागबटी जी सूत्र दे रहे हैं कि आप जहां रह रहे हैं, उसके हिसाब का तेल, आप चिन्नई में रह रहे हैं, चिन्नई भारत के गरम इलाकों में हैं, गरम इलाकों में ठंडा तेल अच्छा, तो सबसे ठंडा तेल नारियल का तेल है, तो चिन्नई में रहने वालों को नारियल के तेल की मालिश, नारियल का तेल ही खाना, अब आप बिहार में जाए गए हर्याना पंजाब की तरफ तो मैं यह आकर आप से कहूंगा जी आप ये छोड़ो आप तो जैतून का तेल इस्तेमाल करो या तिल का तेल इस्तेमाल एरिया के हिसाब से तो मैं आपके हिसाब से बात कर रहा हूं कि आप नारियल के तेल की मालिश भी कर सकते हैं, उसको भोजन में भी उप्योग कर सकते हैं, बच्चों की नियमित मालिश सिर की कान की होती रहनी चाहिए। और तीसरी चीज आखें, आखें जो है ना कफ का ही केंदर है, सबसे बड़ा कफ का केंद्र सिर, दूसरे नंबर पे कान, तीसरी आख, आख कफ का केंद्र है और आख के ज़्यादा रोग 99% रोग कफ के रोग है। जैसे मैंने आपको बोला ना, आख में आप बोलते हैं कि हमको केटरेक्ट हो गया, ये कफ का रोग है। मोतिया बिन्द हो को कंट्रोल करने तेल नहीं डाल सकते आँखों क्योंकि तेल और आखों का मेल नहीं आखों में हमेशा एक फ्ल्यूड रहता है तेल में डालें माने तेल उस फ्ल्यूड में गया तो गड़बड करता है तो आखों के लिए घी ठीक है देशी गाय का घी तो बच्चों को नियम पिर बागवट जी कह रहा है कि कफ को शमन करने वाली एक और चीज़ है वो है काजल काजल माने कारबन कारबन कफ को शांत करने में सबसे बड़ी भूमिका निवाता है तो बच्चों को नियमित रूप से आँखों में काजल होना ही चाहिए बागवट जी ने बहुत सुंदर और बागबटी जी इतने दयालू और क्रपालू है कि उसकी पूरी विधी भी लिखके गए कि बच्चों के लिए जो सौवी रंजन बनाना है वो कैसे बनेगा उसमें इस्तेमाल होता है गाय का दूद और दारू हल्दी दारू हल्दी देखा जारू हल्दी एक हल्दी और एक दारू हल्दी तो दारू हल्री, गाय का दूद, गाय का घी ऐसी पास्सात वस्तों से बनता है पूरी विधी किताब में है, मैं ज़्यादा समय खराब नहीं करना चाथ तो बच्चों को नियवित रूप से आँख में काजल, क्योंकि कफ को शान्त करे कान में तेल, सिर पर तेल की मालिश, ठीक है, ये तीन चीज़ें उनके लिए बहुत आवश्यक है फिर आगे चलें, आगे चलें तो खान पान उनका, कफ के प्रभाव में जो भी बच्चे हैं उनके खान पान में बागवट जी कहते हैं, दूद सबसे आवश्यक, दूद, बिना दूद के बच्चों का जीवन नहीं, दूद तो उनके लिए सबसे आवश्यक दूसरी कोई चीज उनके लिए आवश्यक है, वो है मक्खन, मक्खन, लोनी कहते हैं, मक्खन कहते हैं, लोनी और फिर तीसरी चीज़ है घी उसके बाद तेल और उसके बाद जो भी आप साधरन चीज़े खा रहे हैं गुड़ बच्चों को बहुत ही आवश्यक है क्योंकि कफ को संतुलित रखने में जो जो चीज़े मदद कर रही है घी है देशी गाय का दूद है दही है मठा है मक्षन है गुड़ है ये सब कफ को संतुलित रखने वाली चीज़े तो ये बच्चों के भोजन में नियमित तो भी चलेगा नहीं तो चने में खा सकते हैं तो बच्चों के daily diet में ये चीज़ें रहनी चाहिए गुड़ रहना चाहिए तिल रहना चाहिए मुंगफली रहनी चाहिए ये सब चीज़ें जिनको आप महसूस करते हैं न भारी हैं ये कफ को संतुलित रखने में मदद करते हैं तो भारी चीज़ें बच्चों को नियमित रूप से दीजे एक ही चीज़ का निशेद है एक ही चीज़ का निशेद बताया बागवट्टी जी ने पतला आटा अब पतला आटा उन्होंने कहा है पतला आटा माने बारी काटा इसको मैं थोड़ा आज के हिसाब से कहूं क्योंकि आज वो चीज है बागवट के जमाने में नहीं थी मैदा मैदा ही निशिद है बच्छों को मैदे की चीज नहीं अब मैदे की चीज नहीं क्यों क्यों कि ये कफ को बिगाडने वाली चीज है मैदा बागी चीज़ें कफ को संतुलित रखती है मैदे की चीज़ें कफ को बिगाडेंगी तो बच्चों को मैदे की मठरी मत दें अब आप बोलेंगे जी मठरी मांगें तो आटे की दे हैं मैदा छोड़कर बाकी चीजों के बारे में बागवट जी कहते हैं कि बच्चे आसानी से प्रभाव कफ में उसको भी पाचन कर सकते हैं अब मालिश हो गई भोजन हुआ फिर नाहने के लिए कहा है तो मालिश पहले इसनान बाद में हमेशा इसनान के बाद मालिश करने को मना किया है इसनान बाद में मालिश पहले तो अच्छे से मालिश करिए आप बोलेंगे जी कितनी देर मालिश करें तो इसके लिए बहुत सु करते समय जब उनकी बगल में पसीना आ जाए तो मालिश रोक दें घड़ी के हिसाब से नहीं बताया उन्होंने कि 10 गंटे करें कि 20 गंटे 40 मिनट याप समय उन्होंने बताया नहीं क्योंकि हर बच्चे के लिए वो अलग होगा तो उन्होंने इतनी सुंदर अब्जरवेशन दिया कि जब आप मालिश कर रहे हैं बच्चे की बगल में पसीना आ गया तो मालिश बंद करें बगल में पसीना आते हैं और वो ये कहते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनको बगल का पसीना जल्दी ना आए तो हो सकता है उनके माथे पर पसीना आ जाए तो ठीक है? तो मालिश मालिश के बाद इसनान इसनान के लिए बागवट्ट जी कहते हैं कि जो भी चीज़ें कफ को कम करती हैं वही चीज़ें इसनान में उप्योग करें, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ आधुनिक बाद, बागवट्ट जी ने तो नहीं कहा, उन्होंने ये कहा कि कफ को कम करें, वही चीज़ें इस नान में उपयोग करें, तो कफ को कम करने वाली सबसे बहतरीन चीज़ आपके घर में है, चने का आटा, दूसरी बहतरीन चीज़ है, ये जो हमारे देश में संभवे पता नहीं आपको मिलेगा कि नहीं, चंदन की लकडी का पाउडर, भागवटी जी ने कहा है कि यह बहुत कफ को कंट्रोल रखता है, तो चंदन की लकडी का पाउडर माने चंदन पाउडर, चने का आटा, और मोटा आटा कोई भी, गेहूं का हो, चने का हो, दाल का हो, मोटा आटा, फिर कहते हैं मसूर की दाल का आटा, फिर वो कहते हैं मुंग की दाल का आटा, ये सब कफ को कम करने वाली चीज है, तो कहते है बच्चों का इसनान इनी से कराएं ताकि कफ कम रहे मतलब सी बात है साबुन ना लगाएं क्योंकि यह जो साबुन है ना यह केमिकल है केमिकल माने सोडियम हाइड्रोकसाइड सोडियम हाइड्रोकसाइड माने कास्टिक सोडा ये कास्टिक सोडा तो कफ को बढ़काने वाली चीज है इसलिए बच्चों को साबुन गलती से भी ना लगाए उनको चने के आठे से नहलाएं मुलतानी मिट्टी से नहलाएं चंदन पाउडर से नहलाएं क्योंकि कफ को कम करने वाली ये सब चीज़े हैं इन चीज़ों से ही इसनान कराएं उब्टन बना के रखें घर में उब्टन से इसनान कराएं बच्चों को साबुन गलती से भी ने और साबुन जो गलती से आप लगा रहे हैं और आँख में गया तो सर्वनाश कर सकता है आँख का क्योंकि आँख कफ के प्रभाव में है और साबुन बहुत तीखा होता है वो पित और वात के प्रभाव की चीज़ें है तो दुश्मन मिल गए दो एक साथ साबुन और आँखों का जल तो तकलीफ करेगा वैसे भी बच्चे बहुत रोते हैं साबुन आँख में लगे तो आजकल टीवी में एक विग्यापन आने लगा है बिना आँखों निकालने वाला साबुन दुनिया में हो ही नहीं सकता ये मूर्ख बनाने के तरीके हैं आपको कोई भी साबुन आँशू ना निकाले ये हो इनी सकता क्योंकि साबुन है ही पित और वात्का और आँखे है कफ की लगेगा तो आँखों से आँशू निकलेंगे ही हाँ एक ही समय में हो सकता है कि साबुन में कास्ट्रिक सोड़ा सबसे कम हो गिलिसरीन और तेल सबसे ज़्यादा हो तो गिलिसरीन और तेल अगर सबसे ज़्यादा है तो उब्टन में ही तेल मिला के नहला देना साबुन क्यों खरीद के ला रहा है 35 रुपए का आता है जॉंसन इं जॉंसन बेबी सो साड़े 300 रुपए किलो 35 रुपए का 100 ग्राम 300 रुपए किलो काजू से महंगा है काजू 200 रुपए किलो साबू 300 रुपए किलो बादाम से महंगा है बादाम 300 रुपए किलो साबू 300 रुपए किलो और नहा के जाएगा कहाँ पानी में ही जाएगा न साड़े तीन सो रुपए किलो की चीज पानी में बाहर है उससे अच्छा काजू खिला दें उनको बादाम खिला दें तो नहाने के लिए उब्टन जो बहुत सस्ता पड़ता है और क्वालिटी उसकी कैसे चेक करें कि कफ को नाश करता है कफ को शमित रखता है कफ को शांत रखता है इसलिए उब्टन का इसनान बच्चों को जरूरी है आगे बढ़ें बच्चों का इसनान होने के बाद उनके खान पान का मैंने बता दिया ऐसी चीज़ें उनको नियमित खिलानी है जो कफ को कम करती है मैंने तीन चार चीज़ों के नाम लिए दूद है, दही है, मठा है, हर मोटा अनाज, हर मोटा अनाज माने बाजरी है, जवारी है, ये सब कफ को शान्त रखने वाली चीज़े हैं, गाय का घी है ना मक्खन और घी, मक्खन जादा अच्छा है बच्चों को बनिस्बत घी के, क तीन चार बजे के आसपास क्या होता, उनका पित थोड़ा बढ़ेगा, बारे से चार के बीच में पित बढ़ता है, बारे बजे तक कफ के असर में है, बारे से चार के बीच में पित बढ़ेगा, तो उस समय ऐसी चीज़ें खिलाएं जो घी की बनी हुई हैं, घी की बनी तो ये हो गया बच्चों की दिन चर्या साथ बजे सोने के लिए का माहौल बनाने के लिए तैयारी करें साथ बजे तक माहौल बने सोने का तो आठ बजे सोएंगे और माहौल बनाने में सबसे बड़ी मदद करेगा टीवी का स्विच ओफ मेरी तो आपको बिंती है कि घर के छ switch off करना है तो उस समय थोड़ा चल जाएगा लेकिन बच्चे जब तक छोटे हैं साल भर के डेड़ साल के दो साल के धाई साल के तब तक तो केबल कनेक्शन आफ रखें या केबल कनेक्शन है तो टीवी आफ रखें चले नहीं उनके साम नहीं तो वो चालू हो जाएंगे पोगो देखेंगे पोगो हाँ काटून फिल्म देखेंगे क्यों देखेंगे जान लीजिए कफ के असर में जो बच्चा होता है इसको समझाना चाहता हूं मैं कफ के असर में जब बच्चा होता है तो उसकी कलपना शीलता सबसे उंची होगी मैंने थोड़ी देर पहले कहाने ये कफ है जो सम में रहे तो व्यक्ती को बहुत कलपना शील बनाएगा इतना कलपना शील और वेग्यानिक बनाएगा सोच नहीं सकते बिगड़ेगा तो सबसे बड़ा अपराधी भी बनाएगा तो बच्चों की कलपना शीलता बहुत होती है क्योंकि वो कफ के असर में है इसलिए हर ऐसी चीज जो उन्हें सोचने में मदद करती है उनको अच्छी लगती है आपने एक कहानी सुनाई बच्चे कहानी सुनते हैं न बड़े मज़े से क्यों सुनते हैं वो उनकी कलपना शीलता में मदद करती है कहानी आपने कहा एक राजा था अब इतना कहते ही उनका चालू हो गया दिमागा आप आगे का वाक्य बोलेंगे उसके पहले वो कलपना कर लेंगे राजा कैसा है सिंगहासन पर बैटा है कि जमीन पर बैटा है बगल में राणी है कि नई है सामने वजीर है कि नई है मंत्री है कि ये तो आपके बोलने से पहले उनके दिमाग में घूम गई पूरी फिल्म एक राजा था फिर कहेंगे आगे बताओ तो आप कहेंगे एक रानी थी अब रानी के बारे में सब बाते उनके दिमाग में आगे फिर आप कहेंगे क्या हुआ तो दोनों मर गए खतम कहानी अब आप कहेंगे तो उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा हम लोग बच्चों को टालने के लिए कहते हैं एक राजा था एक राणी थी दोनों मर के खतम कहानी उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि जिस समय कलपना उनकी चलना शुरू होई आपने कहानी खतम कर दी अब आप टालना चाहते हैं उनको और वो कलपना करना चाहते हैं उस समय तो आप कहानी को जितना लंबा खीचें उतना अच्छा मेरा कहना ये है आपको कहानी को लंबा खीचते जाएं बले एकता कपूर के सीरियल की तरह से खीचें उसको इतनी इलास्टिसिटी है एकता कपूर के सीरियल में कि सालों साल हो गए खतम ही नहीं होते साज भी मर गई, बहू भी मर गई एक जनरेशन चली गई, दूसरी आ गई ये बच्चों को चाहिए आप उनकी कल्पना शीलता को बढ़ाने में मदद करें माने कहानी जो वो सुन रहे हैं उसको छोटी न करें सुनते सुनते सो जाएं तो बहुत अच्छा और मेरी आपको विंती है कि चुन चुन कर कहानिया सुनाएं उनको अब आज के जमाने में कैसे बच्चे आपको चाहिए, जैसे चाहिए वैसी कहानी सुनाएं, भगवान महावीर जैसे बच्चे चाहिए तो सुनाएं उनकी कहानी, रोज सुनाएं, सुनेंगे बड़े प्रेम से सुनेंगे, लेकिन कलपना शीलता के साथ आप अगर उनको चाहते हैं कि राणा प्रताब जैसे हो तो सुनाएं उनकी कहाने लक्ष्मी भाई जैसे हो तो सुनाएं उनकी कहाने, क्योंकि बच्चों की कलपना शीलता आप से ज़्यादा बड़ी है, ये जान लीजिए, ये अलग बात है कि उनके पास शब्दों का भंडार कम है, शब्द कोश कम है, लेकिन सोचने में वो आप से आ गए हैं, तो शब्द आप दे दीजे, कलपना शीलता उनके पास है बैठ कर वो अपना चित्र बनाई लेगे और जिन बच्चों को जितनी लंबी कहानियां आप सुनाइंगे वो उतने ही creative होने वाले हैं उतने ही creative हो अच्छा वैग्यानिक बनाना है बच्चों को तो कलपना शीलता उंची चाहिए तो अच्छे वैग्यानिक बनाना है अगर किसी भी बच्चे को तो कलपना शीलता उंची तो कहानी उतनी लंबी अच्छा mathematician बनाना है कलपना शक्ती अच्छी चाहिए तो कहानी लंबी मने लंबी कहानियां सुनाने की आप अपनी आदत डालें तो बच्चों में आएगी वो कहानी सुनने में इतने मगन होते हैं फिर उनको टीवी की जरूरत नहीं है ना पोगो की जरूरत है ना कार्टून नेटवर्क की कुछ जरूरत नहीं आप अगर सुना रहे हैं उनको कहानी जिसमें उनकी कलपना शीलता रम रही है तो वो बहुत जरूर है और फिर मेरी एक छोटी सी आकरी बात क्योंकि दूसरी बात के लिए समय कम पड़ रहा है कि जब बच्चे आपसे कोई सवाल करें तो जान लीजे वो अपनी कलपना शीलता को बढ़ाना चाहते हैं तब सवाल कर रहे हैं तो उनके सवाल का जवाब एमानदारी से दें जैसे उन्होंने सवाल पूछा कि ये टमाटर का रंग लाल क्यों है तो आप उनको कुछ उल्टा सीधा मत कहें आप उनको इमानदारी से कहें देख भाई, बेटा या बेटी मुझे अभी मालूम नहीं है कि टमाटर का रंग लाल क्यों होता है मैं कल पता करके बता दूँगा या परसों पता करके बता दूँगा बच्चे जब सवाल पूछ रहे हैं तो उनकी कलपना शीलता की पूरती के लिए पूछ रहे हैं आप उनको कभी भी गलत जवाब तो दीजिये ही मत वो कह रहा है जी ये चंद्रमा क्यों चमक रहा है सफेद सफेद और तारे क्यों चमक रहे है और सूरज लाल क्यों दिख रहा है या पीला क्यों दिख रहा है या ये पत्ते हरे क्यों है ये पीले हो जाते हैं तो ये हरे से पीले कैसे हो गए ऐसे सवाल वो पूछेंगे उनके उत्तर पूरी इमानदारी से दीजिए तो इसका माने आपको पढ़ना ही पढ़ेगा बिना पढ़े आप उत्तर दे नहीं सकते और जो आपने कोशिश की उल्टा सीधा तो थोड़े दिन में जब उनको सच्चा ही पता चलेगी तो आपका आदर वो बिलकुल नहीं करेंगे उनके गुरू जी ने बता दिया कि ये पता हरा इसलिए था और टमाटर लाल इसलिए हो गया और चंद्रमा इसलिए चमकता है सूरज इसलिए पिला दिखाई देता है जैसे उनको पता चलेगा तो आपकी इज़त तो दो कौड़ी की हो गई उनके सामने वो आपको कहेंगे जी आपने गलत बताया मेरी टीचर ऐसा बोलती है तो आप से हटकर वो टीचर की तरफ चला गया और टीचर की तरफ गया तो समझ लो बच्चा आपके हाथ से ही गया जैसे जैसे उसका आकरशन टीचर के प्रती बढ़ता जाएगा वो आपके कंट्रोल के बिलकुल फिर टीचर जो कहेगी उसको पत्थर की लकीर मानेगा आप जो कहोगे उसके कभी भी भरोसा नहीं करेगा इसलिए मैंने थोड़ी देर पहले का बच्चों को बढ़ा करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम तो आप बच्चों के साथ वेभार वैसा ही करें जैसा प्रकरती ने उनको सबहाओ दिया है कफ का कफ का सबहाओ माने कलपना शीलता वाला सबहा कफ का सबहाओ माने इमेजिनेशन लिमिटलेस इमेजिनेशन वो सीमा के पार जाके बात करते है आप देखते हैं न दुनिया के सारे बच्चे परेशाने हैरी पॉर्टर पढ़ने के लिए है ना और आप और मैं सवाल करते हैं जी हरी पॉर्टर में रखा क्या है कुछ नहीं है उसमें तिलिस्म है जादू ही तिलिस्म है वो सच्चा नहीं है लेकिन उनकी कलपना शीलता में उनको बहुत आनंद दे रहा है इसलिए करोड़ों किताबें भिक रही हैं हैरी पॉर्टर की आप पसंद करें या ना करें क्योंकि बच्चे कफ के असर में हैं कलपना शीलता उस समय सबसे ज़ादा है तो जादूई बाते हैं तिलिस्मी बाते हैं जादूगर की बाते हैं ये सब उनको अच्छी इसलिए लगते हैं कि कलपना शीलता बढ़ाने में ये सब मदद करते हैं ये जासूसी उपन्यास जितने हैं बच्चे बहुत प्रेम से पढ़ते हैं चाहे वो अमेरिका में हो या हिंदुस्तान में बसंतर या अमेरिका में अंग्रेजी में पढ़ेंगे हिंदुस्तान में हिंदी में जरूर पढ़ेंगे चंदा मामा एक पत्रिका आती है बच्चों की चंदा मामा या नंदन चुन-चुन के ऐसी कहानिया है उसमें जो उनकी कलपना शीलता बढ़ाती हैं तो वो लड़ेंगे आपसे चंदा मामा चाहिए नहीं तो ये किताब चाहिए, अमर चित्रकता चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए अब आपके उपर है कि आप उनकी कलपना शीलता कितनी बढ़ा सकते हैं 14 साल तक विशेश ध्यान रखें बच्चों का जब तक वो कफ के असर में अब इसमें बात में कुछ बाते आएंगी तो कल मैं जोड़ूँगा अब मैं आ जाता हूँ पित में पित के प्रकरती के लोगों की दिन्चरिया क्या पित प्रकरती माने 14 साल से उपर और 60 साल के नीचे इनकी दिन्चरिया क्या पित प्रकरती के लोगों को कफ का असर कम हो जाता है पित थोड़ा बढ़ता है वात उनके पास कम ही रहता या बिलकुल नहीं रहता अब पित्प्रकर्थी के लोगों को ज्यादा सोना जरूरी नहीं है उनका पित्प्रकर्थी है कफ तो ऐसे ही शान्त है तो ज्यादा सोना जरूरी नहीं मानि पित्प्रकर्थी के लोग अगर 8 गंटे सो रहे हैं 7 गंटे सो रहे हैं तो भी चलेगा नियूनतम नीद कितनी होनी चाहिए आप कहें पित्प्रकरती के सब लोगों को जिनकी उमर 14-15 साल से लेके 60 साल है इनकी कम से कम नीद 8 गंटे की रहे तो अच्छा है लेकिन इससे भी कम रह सकती है क्या? 7 गंटे हो सकती है लेकिन उसके लिए थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा 6 गंटे भी हो सकती है 6 से कम नहीं और 8 से ज़्यादा नहीं ऐसे मान लेजे तो पित्प्रकरती के लोगों को 6 गंटे से कम नहीं सोना 8 गंटे से ज़्यादा नहीं सोना अब उसके हिसाब से दिन चर्या तै करिए तो आठ वजे सो जाएं मानलो आप भी ऐसे ही माने बागवट जी कहते हैं सूरियास्त के दो घंटे बाद सो जाएं बच्चे भी बड़े भी तो आठ वजे आप सो जाएं तो आठ से आठ चार बज गए ना चार बजे उठें आपके लिए उठना बहुत जरूरी है ब्रह्म महूर्त में पित्प्रकरती के लोगों का उठना बहुत आवश्चक है बच्चे ना उठें तो चलेगा आपको तो उठना बहुत जरूरी है क्यों? अगर आप चार बजे उठते हैं तो अगला पूरा दिन आपका बहुत बहतरीन और व्यवस्थित है और चार के बाद उठेंगे तो पूरा दिन डिस्टर्व है क्यों क्योंकि जो जो करना है आपको वो चार बजे से लेके ही शुरू होगा चार बजे उठें आपने पानी पिया जो मैंने पहले ही बता दिया उशा पांच जिसको कहते हैं फिर शौचादी के लिए आप गए दस पंदरे मिनट मान लीजे उसमें गया फिर बाहर आप निकले दंत धावन शब्द इस्तेमाल किया दंत धावन करें माने दात साफ करें अब दात साफ कैसे करें पित प्रकरती के लोगों को हमेशा दात ऐसी चीज से साफ करना जो कशाए हो स्वाद में तिक्त हो स्वाद में कशाए समझते हैं कडवा जो स्वाद में कडवा है और तिक्त है ऐसी चीज़ों से आपको दात साफ करना है क्योंकि प्रकरती आपकी पित्त की है तो पित्त को कम करना, कंट्रोल करके रखना ये कशाय और तिक्त स्वाद की चीजों से ही होगा तो इसका मतलब ये है कि आप नीम का दातुन करें जो कशाय भी है तिक्त भी है बागवट जी ने कॉल गेट के लिए मना किया है कॉल गेट ठाई नहीं तो लिखा भी नहीं है उन्होंने उन्होंने कहा है कि आप नीम का दातुन करें और नीम से भी अच्छा एक दातुन उन्होंने बताया मदार मदार समस्ते मदार का एक प्योड होता है वो गहते हैं, नीम से भी अच्छा है, क्योंकि वो और जादा कशा हैं, और जादा तिक, फिर एक है बबूल, फिर एक है अर्जुन, अर्जुन की चाल आपने पीए ना, अर्जुन की दातुन भी होती है, तो ऐसे वारे वरक्ष उन्होंने बताए है नीम है, मदार है, अर्जुन है फिर ये जो था ना, आम, आम, बबूल है, आम है, अमरूद है ऐसे वारे वरक्षों का उन्होंने वरनन किया है कि इनकी दातू नहीं करना इसकी आगे तेरेवे वरक्ष की नहीं और वो डिटेल लिखा है, किताब में आप ले सकते जब उन्होंने आगे लिखा है, वो मैं अभी बता दूँ वो ये कहते हैं कि जीवन में जो रितू है रितू, गर्मी है, फिर सर्दी है, फिर बरसाथ है तीन तो मुख्य रितू है, फिर इनकी उप रितू है तो छे हो जाती है, शरद है, शशिर है, वसंत है तो मोटा मोटा बता देता हूँ, ज़्यादा वारी का आपको याद नहीं रहेगा वो ये कहते हैं कि जब गर्मी का सीजन है गर्मी माने अपरेल से शुरू कर लीजे, उगादी उगादी से शुरू कर लीजे, नहीं तो आप मकर संक्रांती से ही मान लीजे तो मकर संक्रांती से लेकर जब तक गर्मी है, माने बारिश नहीं होती तब तक नीम के दातुन की बात कही उन्हों तो इसमें चैतर भी आएगा, वह शाग भी अब आप पुरानी चीज ज़रा देखिए कि हमारे बच्पन में हमारी दादी कहती थी कि देख चैतर का महिना लग गया, नीम के पत्ते खा ले तो अगले एक साल तक बीमार नहीं पड़ेगा तो वो समय यही आता है, जो बागवट जी का कैलकुलेश क्यों यह जो समय है, इसमें पित्त को भड़कने से बचाने में सबसे बड़ी मदद यह करेगा नीम तो नीम का दातुन, नहीं तो बबूल का दातुन, नहीं तो मदार का दातुन लेकिन गर्मियों में सबसे अच्छा नीम है गर्मियों में और सर्दियों के दिन में सबसे अच्छा दातुन है अमरूद अमरूद के पेड़ का दातुन सर्दियों में सबसे अच्छा अमरूद के पेड़ का और अमरूद के जैसा ही एक और पेड़ होता है जामुन का भी दातुन करने का नियम बताया है लेकिन पता नहीं आप तोड़ पाएंगे के नहीं लेकिन अमरूद का आसानी से मिल जाएगा और फिर ज्यादा बारिश के दिनों में जो वो बोलते हैं तो आम का भी कर सकते हैं अरजुन का भी कर सकते हैं और आप बोलेंगे जी पूरी जिंदगी अगर नीमकाई दातुन करें तो कर सकते हैं तीन महीने लगातार करके थोड़े दिन छोड़ देना फिर तीन महीने कर लेना वो थोड़े दिन छोड़ने का नियम द्यान रखना तो फिर आप बोलें थोड़े दिन छोड़ दिया तो क्या करें उस दिन दंतमंजन कर लेना दंतमंजन के लिए वो ये कहते हैं कि आप जिस एरिया में रह रहे हैं वहां का तेल और जिस छेत्र में रहे हैं वहां जो उपलब्द लवन माने नमक और जिस शित्र में रह रहे हैं वहां की उपलब्ध हल्दी ये तीनों मिलाकर आप पाउडर बनाके दांत पे घिस सकते हैं ये बहुत अच्छा दंतमंजन उन्होंने माना दूसरा दंतमंजन उन्होंने बताया है गाय के गोबर को सुखा कर जलाएं उसकी जो राखी है उसमें थोड़ा कपूर मिला दें थोड़ा सेंदा नमक मिला दें बहुत अच्छा दंतमंजन तीसरा वो कहते हैं कि यो त्रिफला चून मैंने बार बार आपको बोला त्रिफला चून है तो इसको बारीक पीस हैं बारे किसम की दातों ने तो आप ये जरूर करें मने टूथ पेस्ट बंद करें अब क्यों करें टूथ पेस्ट बंद बागवट जी और आधुनिक विग्यान को जरा जोड़ता हूं आप पित्त के असर में है जान लीजे सुबह सोकर उठेंगे तो मुँ में पित्ती ही बरा हुआ है लार जिसको आप कह रहें अब ये असर जादा है तो इसको कंट्रोल रखना है आपको तो इसलिए का ये ये दातुन अच्छी है लेकिन अगर आप ब्रश कर रहे है पेस्ट कर रहे है तो क्या है उसमें चीनी है चीनी है न शुगर है अब वो सैक्रीन के रूप में है या किसी भी रूत में शुगर है और शुगर और पित्त का जगड़ा है तो सुबह उठते ही अगर آپ पेस्ट कर रहे हैं जो मीठा है तो सर्वनाश है मीठा ब्रश माने मीठा पेस्ट पित में मिलाएं तो पित को तो बिलकुल खराब करेगा ही और मुँ को भी खराब करेगा क्योंकि सुबह का मुँ आपका मीठे के असर में आया मीठे के असर में तो 101% चांसे हैं कि आपके दात खराब होना जल्दी शुरू हो और मेरा अब्जर्वेशन है कि जो ज़्यादा पेस्ट कर रहे हैं उनी के दातों में कीड़े सबसे ज़्यादा लग रहे हैं कीड़े लगना मने दात खराब होना आप बंद करिये या अच्छा नहीं विग्यान के हिसाब से बहुत कराब और धर्म के हिसाब से तो और भी खराब है मैं कई बार यहां बोलके गया हूँ सभी कॉल गेट क्लोज अप पेपसुडेंट जैसे टूथपेस्ट मरे हुए जानवरों की हड़्डियों से बन रहे हैं जैसे कॉल गेट बन रहा है कि कॉल गेट बन रहा है मरे हुए सुवर की हड़्डियों से पेपसुडेंट बन रहा है मरे हुए गाय की हड़्डियों से क्लोज अप और फॉरहंस बन रहे हैं बकरी और बकरे की हड़्डियों से और अगर आप शाकाहरी हैं चुस्त जैन है और सबरी सबरे हड़ियों को घिस रहे हैं तो कहां धर्म पालन हो रहा है और आप तो जैन है तो इतना जान लीजे कि प्रत्यक्ष हिंसा का जितना पाप है ना परोख्ष हिंसा का पाप भी उतना है तो किसी कंपनी ने आपके लिए बनाया टूथपेस्ट माने उसने मारा जानवरों को उसमें से निकालने के लिए हड़ियां आपके लिए बनाया तो पाप आपके ऊपर उतना ही है जितना उस मारने वाले के ऊपर है तो कसाई का पाप अपने सिर पे क्यों लेना तो क्यों ये call gate close up बंद कर दीजे, दातुन पे आईए नहीं तो दंत मंजन आप कहेंगे चिन्नाई में दातुन नहीं मिलता नहीं मिलता तो दंत मंजन बताया उनोंने वो आप बना लीजे तरीका मैंने बता दिया सभी रितूओं में एक दंत मंजन वो कहते हैं common है त्रिफला चून का दंत मंजन किसी भी रितूओं में किया जा सकता है तो आप उसका दियान रखे अब आपने दात बात साफ कर लिए अब आपकी आगे की जो दिन चर्या है वो कैसी होगी आपको जो है ना पित प्रकरती के लोगों को मालिश भी करना है व्यायाम भी करना है बच्चों के लिए तो सिर्फ मालिश है आपके लिए मालिश भी है व्यायाम भी है तो अब आप में कई बार confusion ऐसा होगा कि व्यायाम पहले करें कि मालिश पहले करें तो बागवट जी ने clear कहा है कि वात के जो रोगी है उनको मालिश पहले व्यायाम बाद में और पित के जो रोगी है रोगी से मतलब आप पित के असर में हैं तो व्यायाम पहले मालिश बाद में तो आपको व्यायाम पहले करना है मालिश उसके बाद करने अब आप पूछेंगे कितना व्यायाम करें तो आपके लिए भी नियम वही है कि जैसे ही आपके बगल में पसीना आया व्यायाम रोग दें जैसे ही बगल में पसीना आया व्यायाम रोग दें उसके आगे व्यायाम ना करें पसीना आया व्यायाम रोग दें कहते हैं सबसे अच्छा व्यायाम क्या सबसे अच्छा तो आप कहेंगे जी दोड़ना तो भारत के हिसाब से ये सबसे अच्छा नहीं है भारत के हिसाब से ये दोड़ना बिलकुल अच्छा जैसे दो चार दस बड़े शहरों को छोड़ दो जो समुद्र के किनारे हैं बाकी देश रुक्ष है रुक्ष माने सूखी हवा चलती है तो रुक्ष है तो बात ही होगा तो वाद परकरती का देश है इसलिए दोड़ना तो यहां बिलकुल निशिद्ध है दोड़ना तो नहीं रुनिंग तो बिलकुल नहीं वो ट्रेड मिल पे दोड़ें वो भी नहीं एकसरसाइजर लाके उस पे भी दोड़ें बिलकुल नहीं वो कहते हैं कि ऐसे व्यायाम जो स्लो हैं जिन में वायू ना बड़े तो सबसे अच्छा उन्होंने बता सूरी नमशकार आपके लिए अब आप चाहें आसन के रूप में माने या उसको व्यायाम के रूप में माने तो सूरी नमशकार आपके लिए सबसे अच्छा है तो आप सीख लें सूरी नमशकार किसी ने सीखा है वो दूसरे को सिखा दे नहीं तो इस पर अलग से एक आप सेशन कर सकते सूरी नमस्का दूसरे कुछ व्यायाम है आपको तो वो व्यायाम में छोटे छोटे इस्तर पर दंड वैठक छोटे छोटे इस्तर ज्यादा लंबी नहीं छोटी दंड बैठक है और छोटी छोटी इस तर के कोई भी व्याया जिसमें बहुत तेजी से पसीना ना निकले सीधी सी बात घर में हो तो बहुत अच्छा अब वैसे माताओं को तो वागवट जी कहते हैं कि व्यायाम की अत्रिक्त जरूरती नहीं है अगर वो रसोई घर के भोजन में लगी है तो बहुत सारे व्यायाम आपके वहीं हो रहे हैं जैसे चक्की चला रहे हैं तो बहुत अच्छा है सिल्बटे पे चटनी बना रहे हैं तो बहुत अच्छा है आप कहेंगे हम करते नहीं है मैं प्रेरणा दे रहा हूं करने लगें आप मिक्सी का उप्योग कम करें सिल्बटे का जादा करें चक्की का उप्योग जादा करें मिक्सी का उप्योग कम करें बाजार में यह इलेक्ट्रिक चक्की है उसका उप्योग कम करें वो मैं पहले भी बोल चुका था अभी भी बोल रहा हूँ कि आप चक्की को चला के आटा पीसेंगे उसकी quality बहुत बहतरी नोने ही वाली है क्योंकि इसमें घर्शन कम है और घर्शन कम है न तो अनाज धीरे-धीरे पिसेगा और अनाज धीरे पिसेगा तो टेंपरेचर नहीं बढ़ेगा और वात वाले देश में टेंपरेचर बढ़ना नहीं किसी भी चेस का और आप इलेक्ट्रिक चक्की में पिसवाएंगे ना बहुत तेज घर्शन है तो अनाज में नाश होदा जाएगा पोशेक्ता कम होने ही वाले है तो हाथ की चक्की का खाके देख लीजे एक रोटी और ये बिजली वाली चक्की का खाके देख लीजे एक रोटी एक ही मिनट में अंतर पता चलिए है तो अगर आप करें तो अच्छा है फिर आप कहेंगे जी चक्की मिलती नहीं मैंने चिन्नई में देखा दो लोगों को जो चक्की बना के देंगे आप अगर उनको ओर्डर दें तो पत्थर वाले लोग यहां है मैं छे दिन से यहां गूम रहा हूँ सड़क पे दिखाई दिये तो सिल्बटा तो है उनके पास चक्की नहीं है क्यों नहीं है वो कहते हैं कोई लेता नहीं तो क्या बनाएं आप लेंगे तो बनाएंगे दो चार बना हुआ है तो वो भी और आपको कही ना मिले तो जरूर मुझे करें फोन तो हम कुछ ट्रक भर भराके राजिस्थान से गुजराथ से बिजवाएंगे आपके पास ट्रक भरके भेजेंगे तब ही सस्ती पढ़ेगी एक दो आएगी तो मुश्किल हो जाएगी और आप अगर राजिस्थान जाते हैं या गुजराथ जाते हैं तो एका चक्की तो साथ में भी ला सकते हैं एसी थ्री टायर में आप साथ किलो तक वजन ला सकते हैं एसी टू में सौ किलो तक ला सकते हैं और स्लीपर क्लास में चालिस किलो तो लाई सकते हैं कन्फर्म टिकिट पे तो चक्की तो 20 किलो से ज़्यादा होती ही नहीं है तो आप भी जाएं कभी राजिस्थान गुजरात तो दो चक्की एक आदमी ला सकता है तो आप लाएंगे चक्कियां तो क्या होने वाला है वो जो बनाने वाले कारीगर बैठे हैं उनका कुछ रोजगार तो बढ़े कुछ रोजी रोटी चले जो अभी धीरे धीरे बंद हो रही है और उनकी रोजी रोटी अगर आपने चलाई तो मैंने आपको सबसे पहले दिन एक बात बताई थी कि आप जिंदगी के अपने सब दुख दूर करिए देहिक देविक भातिक और दूसरों के दुख दूर करने में मदद करिये तो मोक्ष मिलेगा तो आपने चक्की बनाने वाले का भातिक दुख तो दूर किया चक्की खरी दी तो पैसा तो मिला गरीबी कम हुई रोजगार बढ़ा तो बहुत एक दुख भी अगर आपने कम किया तो मोक्षी की तरफ जा तो चक्की है, सिल्बटा है, कोशिश करे तो व्यायाम की अतरिक तो जरूरत नहीं और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो थोड़ा हलका फुलका व्यायाम आप जरूर करे और बहनों को, माताओं को जो सबसे अच्छा व्यायाम है बागवट जी कहते हैं forward bending forward bending माने आगे जुकना, तो जितनी बार आप आगे जुकें, धियान रखें कमर से जुकें, हमेशा तो जिन्दगी में कभी भी दर्द नहीं आएगा कमर का आगे कमर को छोड़ कर कहीं से भी जुकेंगे तो तकलीफ है कोशिश करें कमर से जुकें, जितना जुक पाते हैं वहीं तक जुकें, जरूरत नहीं है कि नीचे तक जुकें हो सकता है कमर से जुकें तो आपके हाथ गुटने तक ही आए वहीं तक रहने दीजे, सहज होकर करिए, असहज होकर मत करिए तो थोड़ा व्यायाम, 15-20 मिनिट में पसीना आ जाएगा उतना काफी फिर उसके बाद मालिश, आपको भी मालिश जरूरी है क्योंकि आपको भी कफ का असर ना बढ़े और आपका विक्रत ना हो तो आपको भी बच्चों की तरह ये बात ध्यान रखनी है कि सिर की मालिश ज़्यादा, कान की भी मालिश ज़्यादा और बाखी शरीर की तो करनी है और शरीर में सबसे ज़्यादा मालिश तलवे की, पाउं की मालिश के बाद इसनान इसनान उसी तरह से उब्टन आदी से और फिर भोजन भोजन के बाद विश्राम 20 मिनट फिर आपका काम फिर रात्री का मने शाम को 6-7 बजे का भोजन इस तरह का नियम है पित्तौ वालों का और वातवालों के लिए क्या है जिनकी उम्र 60 के उपर है उ जैसे बच्चों को निशेद वैसे उनको निशेद उनके लिए मालिश बहुत जरूरी जैसे बच्चों की वैसे वातवालों की बने बुजर्ग लोगों को मालिश बहुत जरूरी है व्यायाम से भी जादा और मालिश करते समय ध्यान रखना है सिर्ट तलवे दो चीज़े और कान भी तो मालिश आप करें व्यायाम करें तो बहुत ह島 कुछा फुलका करें लेकिन यह नियम भागवट जी ने नहीं बताया किया व्यायाम तब तक करें जब तक बगल में पसीना ना आए क्योंकि एक उम्र के बाद पसीना बहुत कम हो जाता है तो हो सकता एक गंटे तक भी ना आए और आप करते रहें ये पित और कफ वालों के लिए है सिर वात वालों के लिए तो वात वाले तो जीवन में जितने आराम से रह सका है वैसे तो बात वालों के लिए बागवट जी कहते हैं कि उनको तो एक ही काम है वो है दिशा निर्देश बुजर्गों का एक ही काम है कि घर में बैठे हैं और दिशा निर्देश दे रहे हैं ऐसा मत करो ऐसा करो ऐसा मत करो क्योंकि उन्होंने जीवन का सारा अनुवव ले लि चाहिए तो ज़्यादा भाग दोड़ नहीं ज़्यादा इधर उधर नहीं आराम से सहजता से जितना होता है अपने शरीर को बचाते हुए उतना तो मैंने कोशिश की कि आपको एक सवा घंटे में तीनों प्रकरती के लोगों की दिन चर्या बता सको अब तीस तारीक को मैं थ जब तक प्रश्न का सत्र चले 10-15 मिनट कोई ना उठे क्योंकि हो सकता है कि किसी ने जो प्रश्न पूछा वो आपके लिए भी बहुत काम का हो मेरे पास एक स्लिप आ गई है लिखके जरा इसको मैं बतना मनुष्य के मूत्र का महत तो क्या यह प्रश्न है कल मैंने गो मूत मूत्र का महत तो मनुष्य के मूत्र का महत तो क्या मनुष्य का मूत्र भी औशदी के रूप में काम आता है और बागवट्ट चिकित्सा में उसके लिए दो सूत्र है उन सूत्रों के अनुसार आप मनुष्य मूत्र पी सकते माने अपना स्वयम का मूत्र पी सकते हैं लेकि अपना स्वयम का मूत्र भी उपयोग में ले सकते। आपका जो मूत्र है और गाय का मूत्र है फिर आपके मन में प्रशनाएगा दोनों में क्या? तो बागवट्टी जी ने बहुत इसपश्ट कहा हमेशा गाय का मूत्र मनुष्य मूत्र से अच्छा। अगर गाय का मूत्र आसानी से उपलब्द है तो वो पियें नहीं उपलब्द है तो आप स्वयम का मूत्र भी पी सकते अब स्वयम के मूत्र में वो कहते हैं कि सबेरे सबेरे जब सोकर उठें और पहला मूत्र हो वही उपियोगी है बाकी दिन भर का नहीं उठें और पहला मूत्र और पहले मूत्र को भी collect करने की विधी उन्होंने बताईए वो विधी क्या है कि आप मूत्र करना शुरू करें तो पहला थोड़ा छोड़ें शुरू का शुरू का दो चार पांच मिली लीटर दस मिली लीटर थोड़ें और अंत का बिल्कुल छोड़ें बीच वाला यह यही आप पी सकते हैं तो आप बोलेंगे किस-किस वीमारी में काम आएगा कम से कम आपका स्वयम मूत्र 100-103 बीमारियों में काम आएगा वाद की बीमारियां और कफ की बीमारियों में बहुत काम आएगा पित्त की बीमारियों में भी काम आता थोड़ा कम आएगा और उसके साथ आयरोवेद की कुछ आउशदियों का अगर कॉंबिनेशन करें तो वो बहुत ही अच्छा है अभी इतना ही कहता हूँ अगर विस्तार से सुनना हो तो फिर कोई एक्स्ट्रा सेशन हम करें तो अच्छा होगा